थोड़ा सा पहले इसको समझो। ड्रॉ दिख रहा है सबको?
जी जी।
ये आपका I C है T P S five one two two five R, correct. तो इसमें क्या है कि सबसे पहला पॉइंट तो मेरा विन हो गया। पिन नंबर मैंने बता दिया, पिन नंबर ट्वेल्व। इस आईसी में पिन नंबर ट्वेल्व पे विन आएगा। एडेप्टर मोड की बात करें तो यहाँ पर
Nineteen
nineteen volt आ जाएगा, करेक्ट। तो जब विन आता है तो ये आईसी क्या करता है, इसमें ऑन एलडीओ का कॉन्सेप्ट नहीं है, है ना। ये आईसी अपने पिन नंबर थ्री से क्या करता है, ये three volt L D O generate कर देता है। ये हो गया आपका three volt L D O.
Z
Diagram में जाओगे तो नाम क्या रहता है इसका, ये three point three volt auxiliary S five, three point three volt auxiliary S five, ये इसका नाम होता है, करेक्ट। ये तो ये जो वोल्टेज है अगर आप देखोगे इस रास्ते से ही ये आईओ को मिल गया, मतलब एलडीओ वोल्टेज यहाँ पर आईओ को मिल गया। फिर नंबर सेवेंटी फाइव पे नाम क्या है, V S B I means voltage stand by, एक ये मिल गया।
V S
मतलब ये आईओ चिप है आपका N P C two eight five. और ये है क्या मेरा एक लॉजिक है, ये जो बीच में हम लॉजिक देख रहे हैं इसको नाम दिया जाता है P S L logic, P S L logic, ठीक है। तो यहाँ पर ये डेल पैंतीस बयालीस मैंने यहाँ पर बताया है, बाद में कि ये लॉजिक आपको डेल विस्ट्रॉन के बोर्ड में मिलेगा। विस्ट्रॉन के बोर्ड में पैंतीस बयालीस भी आ जाता है, पैंतीस अंठावन में भी है, मतलब बहुत से तरह के बोर्ड में ये लॉजिक है, है ना। तो इस लॉजिक में क्या है कि ये मेरा सीक्वेंस नंबर वन होता है, ये मेरा सीक्वेंस नंबर टू हो गया कि जैसे इस आईसी को विन मिला तो इस आईसी ने three volt L D O generate कर दिया और ये एलडीओ क्या हो गया मेरा यहाँ पर आ गया voltage stand by के रूप में इस आईओ चिप को।
five A
ये मेरा क्या है, आईओ चिप है, आईओ चिप को मिल गया, है ना। साथ ही साथ एक बैकअप भी दे रखा है, है ना, इस स्टैंड बाय वोल्टेज का एक बैकअप भी है जो कि मेरा क्या है three point three volt R T C V C C, जो कि मेरा आ, जो आरटीसी सर्किट जो डायोड होता है वहां से जनरेट हो जाता है। तो इस तरह का लॉजिक और भी अदर बोर्ड में मिलेगा, तो उसमें हो सकता है कि ये आपका जो वीरेज थ्री है three point three volt L D O अगर नहीं मिल रहा है आईओ को, तो एलडीओ की जगह कौन काम करेगा, ये भी बैकअप काम करेगा, है ना। ये मिल गया, करेक्ट। अब ये जब मिल जाता है, ठीक है ना, तो हमारा मेन हमको क्या चाहिए, एनेबल। यहाँ पर चाहिए मेन एनेबल कि सीक्वेंस वन, सीक्वेंस टू हो गया, सीक्वेंस थ्री आपका ये है, सीक्वेंस थ्री आपका ये है, जिसमें कि हम क्या देख रहे हैं, पिन नंबर सिक्स पे आएगा three point three volt enable और पिन नंबर ट्वेंटी पे आएगा फाइव वोल्ट एनेबल। दोनों कॉमन है, कॉमन है, कॉमन होके इसका नाम क्या है, three volt five volt enable, ठीक है ना। तो और ये रास्ते में आपको क्या दिख रहा है, एक डायोड नजर आ रहा है। ये डायोड के आगे क्या लिख दिया मैंने, pure H W shutdown hash, मतलब यहाँ पे थर्मल का प्रोटेक्शन सर्किट है, है ना। तो ये लॉजिक का मकसद क्या है कि जनरली आपने देखा इससे पहले कि हमारा एल डी ओ वोल्टेज जब मिल जाता है आईओ को, साथ ही साथ आईओ की अपनी रिक्वायरमेंट्स होती है। रिक्वायरमेंट्स के तौर पे आईओ को क्या चाहिए, एसी इन चाहिए। एसी इन का कंडीशन यहाँ पर क्या है, हैश दे रखा है, ये क्या रहेगा, लो।
लो रहेगा,
लेकिन यहाँ पर नाम क्या है इसका, P S L in one, P S L in one. P S L का फुल फॉर्म होता है पावर स्विच लॉजिक, है ना। ये एसी इन है, मतलब ये लो में मिलेगा इसको, ये यहाँ पर लो रहेगा, ठीक है ना। और यही three point three volt auxiliary S five आप देख रहे हो यहाँ पर भी आएगा, तो यहाँ पर आएगा तो ये क्या आएगा, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट लेके आएगा। मतलब यहाँ पर दो इनपुट है, P S L in to और P S L in one, एक लो रहेगा एक हाई रहेगा।
हाई रहेगा,
किस केस में, एडेप्टर के केस में।
एडिटिंग
एडेप्टर मोड में एक लो एक हाई, पिन नंबर तिरानवे और पिन नंबर तिहत्तर। तो अब आईओ चिप क्या करेगा, अब आईओ चिप को जनरेट करना है एस फाइव एनेबल, करेक्ट, मतलब इसको एनेबल करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बताया हुआ है कि I O chip S five enable generate करेगा, पिन नंबर नहीं बताया, मैं डायग्राम पे बता दूंगा, है ना। तो एस फाइव एनेबल जो यहाँ पर जनरेट होगा तो ये एस फाइव एनेबल का पाथ है, ये आपका एस फाइव एनेबल का पाथ है। मतलब एस फाइव एनेबल जो आएगा, ये एस फाइव एनेबल ऐसे करके वन किलो का रजिस्टर, फिर बना three volt five volt enable और ये यहाँ पर आ गया, है ना। मेन बात यह है कि इस पाथ पे जो वोल्टेज आना है, इस पाथ पे जो वोल्टेज आएगा वो आईओ के अंदर से नहीं आएगा, है ना। वो वोल्टेज कहाँ से आएगा, तो वो वोल्टेज इस रजिस्टर से यहाँ पर पुल अप होगा, ये रजिस्टर से यहाँ से पुल अप होगा, है ना। बात यह है कि ये वोल्टेज बनेगा कैसे, तो ये वोल्टेज का नाम क्या है, three point three volt auxiliary K B C. ये वोल्टेज बनेगा कैसे, तो यहाँ पर आपको ये समझ में आ रहा है कि ये क्या है, मेरा एक पी चैनल मॉस्फेट लगा हुआ है। यहाँ पर मैंने इंडिकेट कर दिया पी चैनल मॉस्फेट। तो पी चैनल मॉस्फेट का ये हिस्सा क्या है, ड्रेन, ये हिस्सा क्या है, गेट, और ये हिस्सा क्या है, सोर्स।
सोर्स।
तो सोर्स पे क्या है मेरा ऑलरेडी आ गया एल डी ओ वोल्टेज, तो एल डी ओ वोल्टेज यहाँ पर भी आ गया, एल डी ओ वोल्टेज आयो को ही मिला। तो एल डी ओ वोल्टेज इसके सोर्स पर आएगा और यही वोल्टेज यहाँ पे ड्रेन से आउट होगा, ड्रेन से आउट होकर के इस पाथ पे आ जाएगा। वोल्टेज आ गया मेरा थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट और यही वोल्टेज से मेरा क्या हो जाएगा, दोनों पिनें आपके एनेबल हो जाएंगी। तो दिक्कत की बात यह है कि यहाँ पर ये पी चैनल है, है ना, ये पी चैनल है। तो पी चैनल के केस में क्या है कि ये जो एल डी ओ वोल्टेज इसके सोर्स पर आकर के ड्रेन से जो आउट होगा, तो इसकी कंडीशन मेरे को ऑन चाहिए, है ना। ऑन के लिए गेट क्या होना चाहिए, इसका लो
लो।
लो होना चाहिए।
होना चाहिए, गेट इसका लो होना चाहिए। अब आप एक चीज और देखो, एक मॉसफेट के अलावा एक और यहाँ पे मॉसफेट बताया, और इसको देख के समझ में आ रहा है एन चैनल मॉसफेट है ये, है ना।
बिल्कुल सर।
तो जाहिर सी बात है अगर आप कहते हो कि एस फाइव एनेबल मेरे को लॉजिक हाई पे चाहिए और इस पे वोल्टेज चाहिए, तो ये क्या होना चाहिए, ऑफ होना चाहिए।
ऑफ होना चाहिए।
हम्म।
ये मेरे को क्या चाहिए, ऑफ होना चाहिए।
ऑफ।
और इसके लिए आप देख सकते हो इसका गेट इसके गेट से जुड़ा हुआ है, तो जाहिर सी बात है इसका गेट भी मेरे को लो पे चाहिए।
हम्म।
तो दोनों में फर्क आ गया कि अगर इसका गेट लो है तो ये पी चैनल ऑन रहेगा, ऑन होकर के three point three volt L D O को यहाँ पर three point three auxiliary K B C में कन्वर्ट करके एस फाइव एनेबल पे पुल अप करेगा।
पास करा
और ये मेरे को ऑफ चाहिए क्योंकि अगर ये ऑन होगा, अगर किसी वजह से ऑन हो गया, शॉर्ट हो गया, तो फिर तो ये पूरे पाथ को लो कर देगा। तो ये भी लो में चाहिए, गेट इसका लो में चाहिए, ये भी लो में चाहिए। लो करेगा कौन, तो लो करेगा कौन, तो ये लो करने वाला कौन है, मेरा आईओ चिप, है ना। आईओ चिप क्या करेगा, जब आईओ चिप की रिक्वायरमेंट्स पूरी हो गई तो पीएसएल आउट इस पिन को आईओ चिप कर देगा लो। लो करने के साथ क्या हो गया, ये हिस्सा भी लो हो गया, तो ऑटोमेटिक ये और ये लो हो गए। लो हो गए तो ये ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया। ऑफ होते ही क्या हो गया, मेरा ये पाथ मेरा हाई पे आ गया पूरा, और मेरा three point three volt L D O जो है three point three volt auxiliary K B C में कन्वर्ट होकर के इस पाथ पे आ गया, और ये मेरा हो गया एनेबल। और जब ये एनेबल आ गया तो फिर ये आईसी मेरा क्या करेगा, वीरेज फाइव को भी जनरेट कर देगा। ये सीक्वेंस नंबर फोर है। मतलब यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड क्या बनाया हुआ है, S five enable के पाथ को कॉम्प्लिकेटेड बना दिया।
P S L outlet
इससे पहले जो हमने देखा था क्या था, हमने देखा कि सीधा सीधा आपका आईओ चिप से ईसी ऑन निकल आ रहा है, निकल के इसको एनेबल कर रहा है। वोल्टेज कहाँ से आ रहा था, तो जनरली आईओ के अंदर से आ रहा था वोल्टेज। लेकिन इस लॉजिक में क्या है कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ये, और इसमें अक्सर प्रॉब्लम्स आती है, समझ गए ना, है ना। अब देखो डिलीट कर रहा हूँ इसको, एडेप्टर मोड खत्म। अब मैं इसको लेके जाऊंगा कहाँ, बैटरी मोड पे। इसको जब मैं बैटरी मोड पे लेके जा रहा हूँ, ये मैंने लिख दिया बैटरी मोड। कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको ये बैटरी मोड, तो बैटरी मोड में आपका क्या है, before power button, power button press करने से पहले का स्टेटस क्या रहेगा, देखो यहाँ पर क्या आएगा बैटरी मोड में, बैटरी का वोल्टेज इलेवन वोल्ट आया, ये मेरा three point three volt L D O generate हो जाएगा, है ना।
बिल्कुल सर।
ये मेरा एल डी ओ है, ये एल डी ओ वोल्टेज यहाँ पर आ चुका है।
यहाँ पर भी आ गया मेरा, यहाँ पर भी आ गया मेरा, है ना। एसी इनहैंस क्या रहेगा, लो में तो रहेगा नहीं, ये क्या रहेगा,
High
High.
High में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या रहेगा, Three point three volt.
Three point three volt.
Ji sir.
और ये तो already three point three volt auxiliary S five L D O voltage ही हुआ, ये भी मेरा क्या रहेगा, three point three volt रहेगा।
high high जी
आयो देखेगा दोनों हाई है तो इसको भी क्या रखेगा, आयो हाई में ही रखेगा।
जी सर।
अब हाई में रखेगा तो ये वोल्टेज यहाँ पर आ जाएगा ना, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट यहाँ पर आ जाएगा। और ये वोल्टेज अगर यहाँ पर है तो ये वोल्टेज यहाँ पर भी है और यही वोल्टेज यहाँ पर भी है।
जी सर।
तो सिनारियो क्या हो गया, इसकी कंडीशन क्या है, ऑन है, और इसकी कंडीशन क्या है, Of है।
ऑन। जी sir. Off.
तो ये अगर ऑन है तो जाहिर सी बात है पाथ क्या हो गया मेरा, लो पे आ गया।
Low.
और यहाँ पे वोल्टेज क्या बनेगा, कोई वोल्टेज नहीं, जीरो वोल्ट।
Zero zero.
तो यहाँ पर भी क्या रहेगा, Zero volt, zero volt. ये भी क्या रहेगा मेरा, जीरो वोल्ट। मतलब बोर्ड मेरा ऑफ की कंडीशन में ही है।
हम्म
मतलब अभी की कंडीशन क्या है, battery mode before power button. अभी मैंने पावर बटन प्रेस नहीं किया, समझ गया ना।
नहीं किया।
तो ये सिनारियो है। और वही अगर battery mode after power button की कंडीशन ये हो गई। आफ्टर पावर बटन में क्या रहेगा, ऐसे ही रहेगा, सब कुछ ऐसे ही रहेगा। चेंजेस कहाँ पर आएगा, यहाँ पावर बटन प्रेस करोगे, पावर बटन प्रेस करते ये जो थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट था ये क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा।
ये लो हो जाएगा। लो।
जैसे ये लो हुआ वैसे ही क्या हो जाएगा, ये लो हो जाएगा।
ये ये भी लो हो जाएगा।
और जैसे ये लो हुआ ये पूरा का पूरा हिस्सा लो हो गया, ये लो हो गया, ये लो हो गया।
लो हो गया। जी सर।
और लो होते ये ऑफ था तो ये ऑन हो जाएगा, और ये ऑन था तो ये ऑफ हो जाएगा।
ऑन हो जाएगा। ऑफ हो जाएगा।
और जैसे ही ऑन हुआ तो जीरो वोल्ट की जगह यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट बन गया एल डी ओ वाला, और यही थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट मेरा इस पे आ गया, और इस पॉइंट्स पे भी हम कह सकते हैं three point three volt आ गया, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट आ गया, और मेरा यहाँ पर फाइव वोल्ट मेरे को मिल जाएगा।
Three point three. Ji sir. Three point
और ये जो वोल्टेज है three point three volt auxiliary K B C, समझ गया ना, ये आयो को भी मिल जाएगा, ये आयो को भी मिल जाएगा।
आया को भी मिल जाएगा।
तो पावर बटन जैसे ही प्रेस किया वैसे ये सारा काम हो चुका है। फिर आपने पावर बटन छोड़ना भी तो है, तो छोड़ते ही क्या हो जाएगा, फिर से थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट हो जाएगा, मतलब हाई पे।
हाई।
लेकिन तब तक आयो अपना काम कर चुका। आयो को जैसे ही सप्लाई मिल जाएगी ना, ये वाली कौन सी, ये वाली auxiliary K B C, I O chip क्या करेगा, इसको परमानेंट लो का लो ही रहेगा, मतलब ये परमानेंट लॉक हो जाएगा ये सिस्टम, समझ गया ना, ये लो का।